एक गाउं के बाहर मंदिर में एक हाथ ही आया उसे देखने के लिए वहां तीन नेत्रहीन लोग आये एक ने उसका पाउं छूकर देखा और उसने कहा ओ ये हाथी तो खंबे की तरह है दूसरे ने उसके पूँच को छुआ और उसने कहा हाथी रसी की तरह है तीसरे ने कान चुआ और उसने कहा कि हाथी तो सूप की तरह है ये कहानी हम सब जानते हैं उन तीनों की आँखे नहीं थी, इसलिए उन्होंने ऐसा समझा अब देखिए आँख वालों की कहानी ये हैं कीर्थी ग्रेजुशन पूरी कर चुकी हैं बहुत ही टैलेंटेड हैं एक मिडिल क्लास फैमिली से हैं तकलीफ में पली बढ़ी हैं इसलिए आगी की जिंदगी सुक्चैन से गुजारने का इनका एम्बिशन है अगर लड़का खोबसूरत और दौलत मंद हो तभी ये उससे प्यार कर सकती है ये हैं स्फूरती जैसा इनका नाम है वैसी ही ये दूसरों की जिंदगी में स्फूरती भर देती है सेवा भाव इनमें कूट-कूट कर भरा हुआ है मदर टेरेसा इनकी रोल मॉडल है शादी का कोई रादा नहीं है हाँ लेकिन मनचाहा लड़का मिला तो इनकार भी नहीं है और ये हैं प्रीदी प्रामभड के घर में जन्म लेने के बाद भी परिवार के संसकार को फॉलो करने के लिए तयार नहीं घरवालों ने जो लड़का पसंद किया है वो इनका करीबी रिष्टेदार है और वो इन्हें पसंद नहीं है इन्हें सिर्फ एक पती नहीं चाहिए मर्द चाहिए मतलब ही मैन खैर, उन तीन नेत्रहीन लोगों की आँखें नहीं थी इसलिए उन्होंने अपनी तरह से चीजों को समझा लेकिन जिन्हें आँखें हैं, दिमाग है वो भी ऐसी बेवकूफी करते रहते हैं अब इनका ये सपना है या फिर किस्मत का लेखा कौन जानता है हाँ लेकिन इनके सपनों में खरा उतरने वाला कोई एक शक्स तो है कौन है वो मिस्टर पोफेक्ट कौन है किस्टर पोफेक्ट किस्टर पोफेक्ट किस्टर पोफेक्ट किस्टर विराट प्रसाद को मैं अच्छा बिल्डर समझता था लेकिन आज देखने के बाद पता चला तुमारा बॉस एक सरकस कंपनी का ओनर है अपने आपको माफिया डॉन समझकर लगता है ज्यादा चर्बी चड़ गई है तुमारे जिसम में खून तो है नहीं लेकिन सारी हड़ी पसली जरूर दूड़ूंगा डॉक्टर खुद समझने पाएगा कि क्या किया जाए सोच लेना अबे हुआ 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 कदे हुआ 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 झाल हुआ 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 है हुआ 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 है अभाइ ड्यूआ है हुआ है रवाइ मैं आपी अवच्य प्रोजेक, जब प्रोजेक अवच्छेक जब प्रोजेक जब रहाएं जब एक भी आप दो और ग्या आपक, यह जब रहा है वो प्रोजेक्ट मुझे हर हाल में मिलना चाहिए उस पर साइन ना करना ही तुम्हारे लिए अच्छा होगा इस वक्त टाइम क्या है? जब सामने मौत का फरिष्टा बैठा हूँ तब मरने वाला घबराहट के मारे अपने साय से ही सवाल करता है ऐसे में तुम उसे टाइम पूछ रहा है शाब नाइन ओ क्लॉक इस वक्त यहां ग्यारा बज रहे हैं तेरे वक्त से पूरे दो घंटे आगे हूँ टाइम प्रोजेक्ट दोनों में तो फिर एक बात समझ ले कि तू जिस पर साइन कर रहा है वो तेरी मौत का फरमान है कर फिर दो दो में तेरी मनाँ थे वो जाएं पूरे वो तेरी मौत का बजा रहा है तुम्हारा जाना जरूरी है अच्छी अपॉचुनिटी है सेलर भी बहुत अच्छी है तुम्हारी बेहन भी यह कहके गई थी लाउट कर आई तो पेट पे बच्चा लेकर आई इस बच्चे का कौन सहारा है कल पूछे की मेरा बाप कौन है तो क्या जवाब दूंगा लोगो इसलिए अभी तक हिज़त बची हुई है मैं नहीं चाहता कि दुबारा वैसी घटना इस घर में घटे समझ गई ना मेरी बात तुझे ये काम धाम करने की कोई ज़रूरत नहीं है मैं तेरे लिए को योग इलरका ढूनता हूँ घर बसा ले लेकिन पती वही है जो हमें समझ सके किसी अंजान को अपने गले में बांद कर मुसीबत झिलना बेवकूफी है आज तो इतनी बड़ी-बड़ी बातें कर रही है उसके वज़े ये बेवकूफ खुद है मा आप इन्हें समझाओ ना मा मैं जिन्दीगे में कुछ बनना चाहती हूं मा आप समझने की कोशिश करो सच कह रही हूं मैं ऐसे कोई गलती नहीं करूंगी हूँ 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 है इस तरह से क्यों सोच रहे हैं इसके भी अपने कुछ सपने हैं प्लीज पापा मैं आपके इज़त का पूरा खैल रखूंगी पापा केर्थी गुड़ बट वन थिंग मिस्स केर्थी यह मुटिनाशनल कंपनी है यह ड्रेस यह सादगी यहां नहीं चलेगी तो यह बेटर चेंज और स्टाइल और स्माइल प्रूल आपके अंटि यह गुड़ है यह विड़िग धुड़ अई है अई है किती रेस्टाइल तो किती यह बट अव्यड़े है ज्यवा है यह व्रेबरेगरई कैसा रहा एक्सिलेंट मैं एग्रिमेंट साइन हो गया दिस इस अ 10,600 क्रोजेक्ट फोर प्लांट एक प्लांट के अंदर तीन शिफ्ट में हजार लोग काम करेंगे एस्पेशली फॉर रूरल पीपल ओनली तिंग इस हमें गवर्मेंट से लैंड अलॉट करवाना होगा वी नीड एट लिस्ट अरॉंड 4,860 एकल्स वो हमें कैबिनेट से अप्रूव करवाना होगा ओके फाइन एक सवाल इस प्रोजेक्ट को गवर्मेंट क्यों मन्जूर करेगा गुड क्वेशन आज जो पाव प्रॉब्लेम चल रहा है इससे गवर्मेंट को बहुत प्रॉब्लेम हो रहा है बगल की स्टेट की पॉलिडिक्स की वज़े से और सेंट्रल में ऑपोजिशन क की वज़े से हमें सेंट्रल गवर्मेंट से कोई हिल्प नहीं मिल रही ऐसे वक्त में हमारी गवर्मेंट अगर यह प्रोजेक्ट स्टार्ट करेगी पावर के मामले में हमारी स्टेट सबसे पाव़फुल बनेगी अ अ इस प्रोजेक्ट को गवर्मेंट ही नहीं कोई भी ना नहीं करेगा मैं सिंग हूँ और हमेशा सिंग रहूंगा इस प्रोजेक्ट को तयार करने के लिए उसने फॉरें इन्वेस्टर्स को रेडी किया होगा लेकिन यहां के सारे महारतियों को मैं खरीद कर रहूंगा सर यह काम इतना आसान भी नहीं है मैडम स्ट्रिक्ट है यहां हर कोई स्ट्रिक्ट है और हर किसी के अपने उसूल है शत्रंज में सबसे खतरनाक किस की चाल होती है क्या तुम्हें पता है वजीर की चाल और यह सिंग इस खेल का वजीर है यह साबित करने के लिए सिर्फ एक अपॉइट्मेंट चाहिए वो भी दो मिनट का सेर दो मिनट में क्या हो पाएगा नेशनल एंथम सिर्फ बावन सेकेंड का है लेकिन उसकी पावर मुझे सिर्फ दो मिनट का अपॉइट्मेंट दिला देन आई विल शो यू दा सिंग्स बावा वो कौन है यह जानने के लिए हाफ एना लग जाएगा और वो कहते हैं कि दो मिनट की बात है मैंने भी उनसे यही कहा मैडम छीक है लेकिन मैं यह तो सच है ना कि मैं बेजी हूँ जूट तो नहीं बोल रही है तो फिर सच ही बता दीजिए मैडम वो सेंग वो भी बाकी है ठीक है मुझे गारी तक पहुंचने में दो मिनिट लगेंगे आपके हजबंड और मैं बहुत क्लोज थे देड़ मिनट हो चुके हैं कि आपके हजबंड ने हमें चुपके से हंड़ेड क्रोर रूपीज दिये थे सब ब्लैक मनी थी अब वो नहीं रहे उसके बारे में क्या करना है आपको सोचना है अब टू मिनट्स हो गए करियो प्लीज रात को डिनर पे बात करते हैं थैंक्यू मैडम केहू जी बेटा इतनी बड़ी कंपनी में काम करता है आपको काम करने की क्या जुरूद है मैं किसी कटुकड़ों पर नहीं पलना चाहता हूँ आपकी किसमत ही खराब है भैस के आगे बीन क्या बजाना मैं ही पागल हूँ जो आपको समझा दीग अब इनहीं देखिए उम्र काफी हो गई है फिर भी काम कर रहे हैं इसका मतलब यह नहीं है कि यह बहुत खुद्दार इंसान है अब बेटा पीनी के लिए पैसे नहीं देता इसलिए खुद ही मैनत करके चार पैसा कमा कर पीने का इंतजाम कर लेते हैं कमला जल्दी आना ल इस सड़क पर नीराम करेंगी क्या अब क्या देख रहे हो जिससे वो चाहती हो उसके साथ भागने दो से इंतना चोर से क्यों पूल रहे हो आईसता पूलो मैं किसी से डरती हूं तो अपने बाबाब से नहीं डरी तो मुझसे क्या डरेगी बड़ी की शादी करवाने वाले तुम हो उसकी शादी के लिए दहिश देने वाले भी तुम हो अब चोटे का सारा खर्चा में तुम ही उठाओगे क्या बक्वास बंकर कोई सुनेगा तो क्या सुचीगा दिदी सुनो तुम उसकी बाद सुनकर अपना दिमाग क्यों खराब कर रही हो तुम्हारा भाई अभी जिन्दा है ना मैं उसके लिए नहीं रो रही है तुम्हारे बच्चों को खिलोने या कपड़े चाहिए कल तुम्हारे जीजा जी का बढ़ते है जब से शादी हुई ह तब से मैं हर साल उन्हें किम देती आई हूं लेकिन इस साल ना ही वो आ रहे हैं और ना ही मेरे पास पैसे हैं इसलिए रो रही हूं है ह anti white यह लो रखोव यह भी रखो तुम्हारे गई आओंगा तुम ही आती रहना ठीक है इती हूं मन्हें को शांगों ने मुव कि यह जान्ती हूं लेकिन यह मुवकिन नहीं है क्यों शाम को आएगा तब बताऊंगी तुर्याओ ब्लैक मनी से तो आपको है फाइदा होगा ना मेहनत से कमाया हुआ पैसा हमें छोड़ कर नहीं जाता और बिना मेहनत का पैसा कभी टिकता नहीं हम मैंने सुना था कि सिंग बहुत ही इमानदार शक्स हैं यू प्रूवड इट थैंक्स मेडम आपको मुझसे कोई हैल्फ चाहिए तो बताइएगा हमारे बीच कोई गलत वामी नहीं होनी चाहिए कभी नहीं होगी मेडम आई हैवे प्रोजेक्ट अडिस इस माइप्रोजेक् यह प्रोजेक्ट आपका काम हो गया थैंक्यू मेडम तो अब में चलता हूँ आइविल सेंड यू अमाउंट हमान गया आपको लेकिन सो करोड बहुत होते हैं हलो इट्स तेन थाउजन सिक्स हैंड़ क्रोड प्रोजेक्ट परसेंटेज ही बनता है थ्री हंड़ अब है तो फॉर हंड़ेट क्रोर और अभी सिर्फ हंड्रेट क्रोर में ही मेरा काम हो गया सिर्फ छोटी सी मुलाकात में सीम मेरे मुठ्धी में और आगे जितने भी प्रोजेक्ट आते रहेंगे इसली सेंक्शन होंगे हाउस बैट हाहा गोड़ अगोड इवनिंग एवरी काम कीमती है फिर उसी सक्सस को आगे बढ़ाने के लिए उससे हासिल होने वाला टैलेंट ही एहम है और वह काम हमारी कमपनी कर रही है इसलिए अगर जरूरत पड़ी, तो यहां के talented persons को मैं यूज करूँगा. With your permission, sir. Sure, sir. Thank you. Thank you everybody. Sir, आज की यूद के लिए आप एक role model है. So, will you please guide us all? काम्याभी मिलती है भाग दौड से. और भाग दौड करने के लिए आउसर की जरूरत है. इसलिए हर आउसर का सही इस्तिमाल करूँ. दूसरों पर जीत हासिल करने से पहले, खुद पर जीत हासिल करनी चाहिए. And one more thing. Participation or performance are two wings of life. I wish you all fly high with those wings. All the best. हाँ, तू ऐसे क्यों देख रही हैं उसे? What a great personality. उतना ही नहीं यार, जानती हो उसकी कितनी प्रापर्टी है? More than 6,000 क्रॉज. उनकी कंपनी का establishment 16 countries में है. अपने माता पिता का इक लौता है और वो बैचलर भी है. इसे ही लड़के को मैं धून रही थी. हाई सर, इम किर्ती. हाई. मैं इस कंपनी में काम कर रही हूँ हूँ. ओटोग्राफ? यस सर, शी वरी प्रॉमिसिंग तलेंटेड़ू. तो स्मार्ट. इप यू दों माइंड, मैं आपसे मेरा… मिस्टर विराद प्रसाद, वन मिनिट फ्लीज. एक्स्कूज में. हलो? अरे तो किस सोच में डूब गई? किसे चाहिए, यार, या टेंशन वाली लाइफ? ऐसे शक्स को लाइफ पार्टनर बना लो, तो पूरी लाइफ आराम से कटेगी. नहीं, यार, जिसे किसी लड़के से प्यार हो गया हो, उसका मन कहा लगेगा? तू ने उसे अपने दिल में बसा लिया, लेकिन पता ने उसके दिल में कौन है? फिक्र मत कीजिए. गुरवार को मेरा बिठाप को पैसे दे देगा. अगर इसके अलावा और कोई मदद चाहिए, तो कह दीजिए. बेटी, मुझे जब भी कुछ जरूत पड़ेगी, तो मैं मांग लोगा, अब जिजकूंगा नहीं. हम चलते हैं. ओ, स्फूर्ती, आजओ बेटा, आओ. शाबाज, शाबाज. खुश्राओ. ये दौलत मंदों में से एक हैं, ये लोग? नहीं, ये बहुत छोटी बात है. पैसों से सिर्फ अमीरी मिलती है, लेकिन इंसान के अच्छे गुणों से इजज़त मिलती है. बेटी, तुम्हारे अंदर वो दोनों गुण हैं. बेटी, ये हमारे आश्रम को मौकों मौकों पर अच्छी खासी रकम देते रहते हैं. वाव, बेटी, आज मेरी मम्मी का बथड़े है. तो इसलिए हर साल एक अनाध आश्रम और एक स्कूल को गोध लेकर उसे डेवलप करना ही हमारी चाहती. लीजे. And this is from my side. बेटी, मैं तो भूली गया था. मुझे माफ कर देना. जनम दिन बहुत मुबारक हो. Many, many happy returns of the day. Thank you. Many more happy returns of the day. Thank you. वो क्या है? बुक्स है. छोटे बच्चों के पढ़ने के लिए fairy tales हैं. पैसे देकर इन बच्चों को भिखारी बनाने से तो अच्छा है कि किताबे देकर इन बच्चों को स्वाभी मानी बनाया जाए. यही मेरी सोच है. Nice. Once more हो जाए? पैसे देकर इन बच्चों को भिखारी बनाने से तो अच्छा है कि किताबे देकर इन्हें स्वाभी मानी बनाया जाए यहीं मेरी सोच है मम्मी इनके आगे हम कुछ भी कर लें सब कुछ वेस्ट है नो अम सॉरी मेरा मतलब आप लोगों को हट करना नहीं था कुमने कुछ घलत नहीं का यहां आते रहे हमें बहुत अच्छा लगेगा कुछ लोग तो सर्फ हमीं दिलासा देने के लिए हमारी तार्πως करते हैं लेकिन फिर भी हमें सब कुछ समझ में आता है, हम सब के जीवन में कोई नो कोई मकसद है, लेकिन इन बच्चों के जीवन में कोई मकसद नहीं है, I feel. No, no, I like your thought. हम ये, शाम को इस बारे में discuss करेंगे. ओके. इससे बच्चों में बांट दीजिए. जी, सरु. पूर्थी, I like you. पूर्थी, I like you. पूर्थी, एई! एई! अँवर दोकॉर्ण आवार्ण वाट के लिए वाट राव पूर्ण वाट के लाट वाट के लिए बाहता है. यह ज़िए, और पूर्ण तुर्ण आपूर्ण? देखो, लेडीज, एक बॉल की तरह होती है, क्रिकेट बॉल, उस बॉल को कैच करने वाला है, हैंड होता है, चेंट्स, और ऐसी अपरचुनिटी मिली है, इस हैंड को, मिस नहीं करना चाहता है, जिसके दिल में जटका लगा, उसका दिल जिंगल अला, है, हेलो, सौरी, मुझे आने में लेट हो जाएगा, लगता है, आप बॉल बिजी हैं, पिर भी वो जारू लगाते हैं, सल्मान खान भी बिजी है, लेकिन वो बच्चों के साथ खेलते भी हैं, ग्रेट, वैसे आप क्य प्रिती, माने लगा, दिल चेर गई, नाइस नेम, आप बहुत अच्छे इंसान हैं, बिकास इतने बिजी होते हैं, ना, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, लेडीज को देखकर मैं बिल्कुल पर्फ की तरह पिखल कर उनकी और बेह जाता हूं, कहां ज जैसे कोई चीज सड़ गई हो, आप ने यूज किया है, यूज किया है, फिर मरे क्यों नहीं, आप मुझे से ब्रेक मारूंगा, तब आप मुझे से जोर से चिपक जाएंगे, आप यहीं सोच रही है, लेकिन, मैं इतना घड़ी आशिक नहीं हूं, होते तो भी पर्क नहीं पड़ता, मतलब, सीदस, यह तो बोरी सिलने के लिए है, बोरी सिलने के लिए नहीं, इस के लिए है, पहुत बहादूर लड़की हैं आप तो, वा, क्या हुआ आपको, फास्ट और फ्यूरियस हो गए वो सामने बहुत क्राउड है, कहां से रिकलो, यही सोच रहा था, ठीक है, आप निकल जाएगे, मैं यहीं उतर जाती हूं, हलो, एक्स्क्यूज मी, आपको तो ओरियन मौल जाना था ना, मेरे फ्रेंस ने अगर मुझे आपके साथ देख लिया, तो मुझे चैन से जीने नह और सर्वेस, ओके? वरना बेकार में यहां लफड़ा हो जाएगा, फिर उससे क्या फाइदा होगा? क्यों माशे, आप भला इन्हें सपोर्ट क्यों कर रहे हो? किसी को कहते हैं प्यारे, यूथ का पावर, हमसे जो भी टकराएगा, कुछ नहीं होगा, किसान नहीं है तो अनाज नहीं मिलेगा, ट्राइवर ना हो तो ट्रांसपोर्ट एजन्सी नहीं रहेगी, क्या बात कर रहे हो? अपनी आउकात मेरा है, तुम लोग यह गलत कर रहे हो, तुम लोगों की भी इज़्जत है, उसे गवाओं मत, सॉरी फॉरे, यह चल लाना, चल रहे हैं, आया सीख सेने, ऐसे कई टपोरियों को हम देख चुके हैं, गोट पहन के अपने आपको यहीरा समझ रहा है, गुरुबक्ष जी, तुम जाकर वो फाइल सब्मिंट करो, ठीक है सिर, तुरा देख उस हीरो को, गोट गंदा ना हो जा, इसलिए गाड़ी में रख रहा है, खादी जनता के रख्षा के लिए, खाकी देश के रख्षा के लिए, चड़ी और बन्यान इज़द बचाने के लिए, और कोट इज़दार के लिए, मैं गुछ काम से बाहर आया हूँ, इल गेट बैक इन टेन मिनिट्स, था लिए जन टेन टेन दोना आएआर के रहना दोना तोहाँ! बाड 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 पाड झाल क्वाड़ सुत्श राड बाड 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 झाल नए करेक्ट होना चाहिए एपीटी प्रेजेंटेशन बहुत इंपोर्टेंट है फिर से एक बार चेक कर लो मुझसे रेस लगाएगा चाहे कोई भी हो हम तुमसे सवा सेर हैं यह दिखाना जरूरी है कर देसला से लगाएए एफ कर दो किया टिक है एहाएगां अपारणाईंटे एफ एच hàng वेया वेला उसत minutes जोटी छोटी बातों को बड़ा बनाकर औरों को परिशान करने से कोच हासिल नहीं होगा तुम जैसे जवान लोगों के करने के लिए और भी बहुत से काम है समझ गया ना हाँ इस सब क्यों निस्टब कर रही है हलो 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 क्या फिल्म देखने अरे छोड़ यार यहां लाइफ चल रहा है अगर आक्शन देखना है तो उस हीरो का नहीं इस हीरो का देख अलोग उस भी यहां षैसर शेला चलोगै विल्ह फिल्थ डार हो मतली मतली प्लेश कर प्लेंदब को मतली और लोगश के अधार्य मतली प्लेव मुझे लगता है मेरी लाइफ का हीरो यही तुन लड़की है कि कया मत है शादी करने वाले लड़के के सामने उधम मचाएगी तो क्या ये तुर्स से शादी करेगा शादी किसके साथ हमारे पांडु बंदू शर्मा के साथ मैं नहीं करने वाली क्यों नहीं शास्त्रों का इसे अच्छी तरह से ग्यान है सारे मन पटाफट बोल देता है इस बंदू के साथ शादी करके मुझे अपनी लाइफ नहीं करब करनी क्या कहा जो सुना वही कहा लेकिन क्यों यह मेरी जिंदगी है जो आप लोग प्रेशर डालेंगे तो जान दे दोगी जाती बदल दूंगी पर फैसला नहीं मुझे शरावी बिल्कुल पसंद नहीं ऐसे में तुम दोनों पीकर मेरे घर आयो फिर भी तुम लोगी बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूं मुझे मदद चाहिए यार ब अच्छी बात है प्रॉब्लेम साल हो जाएगा ना जाओ जल्दी जाओ लेट हो गया है मुझे भी सोना है जिन्दगी बॉक्सिंग रिंग की तरह होती है तुम्हारे रिंग में उतरते ही जीत अनौस नहीं होती खेलना पड़ता है महनत करनी पड़ती है तब जीतते हैं ऐ तुम लोग बैठ कर बाते करो मैं खाना लगवा तो बताओ तुम दोनों क्या करना चाहते हैं अगर तुम पैसा दो तो एक गैरेज है उससे लेकर हम लोग चलाना चाहते हैं पैसे देकर इन बच्चों को बिकारी बनाने से तो अच्छा है कि किताबे देकर इन बच्चों क वही उसे सॉल्फ करता है चलो खाना खाते हैं नहीं गुरू क्यों फोकर्ड में मिलता तो जाकर बोतल खोलते ना दुबारा किसी को टोपी पेनाने के कोशिश मत करना चलो खाना खाते हैं यह क्या बेटा वो हेल्प मांगने आये थे ना तुमने कहा उधार दूंगा इंस्टाल्मेंट भी फरना पड़ेगा यह सब क्या है बेटा मैंने मदद करने से कहां इंकर किया मा मैं तो बस उधार दे रहाँ पर क्यों बेटा आसानी से पैसे देकर किसी को आवारा बनाना होगा उसके बाद उन्हें ज्यादा पैसा देकर एक अच्छा बिजनेस खोल कर देना मेरी जिम्मेदारी है उस वक्त जब मैंने तेरी बाते सुनी तो मुझे बहुत बुरा लगा था लेकिन हमारे पास इतनी दौलत होते हुए भी तुने उन लोगों को लोन देने की बात क कि तुझे दोस्तों की कितनी चिंता है यही सोच रही थी बट यूर राइट बीटा सॉरी ममी बिना आपके परमीशन के मैंने उनको मलत का वादा कर दिया विराट किसी जरूरतमन की हेल्प करना उपरवाले के बैंक में एवडी करने जैसा है बहले ही वो लोग पैसे ना ल नोटाता है किसी अच्छे काम के लिए किसी की परमीशन की जरूरत नहीं है गॉड ब्लेस यू थैंक यू मांब यह किस लिए सेफ्टी के लिए किसकी सेफ्टी मेरी खुद की पर क्यों मैडम अचाना की स्पीड ब्रेकर में लातों कारी जंप हो सकती है और तुम मेरे कहीं भी पिन घुसा दोगी और उसे तुम्हारा प्यार समझ कर मुझे सेहना पड़ेगा उस जख में अगर सेफ्टी हो गया तो डॉक्टर कहेगा कि ऑपरेशन से काम नहीं चलेगा डमरू ही बदलना पड़ेगा इससे अच्छा है पहले ही प्रिकॉशन ले लिया जाए ना रहेगा बास ना बजेगी बासूरी प्लीज कब बहुत अच्छी सूच है चलने क्या कि किसी अरजंट काम से जा रह आप भी तो हमेशा मेरी शादी के लिए जित करते हैं मैं सोच रहे थी वो ठीक रहेंगे मतलब तुम शादी अपनी कुशी के लिए नहीं हमारी कुशी के लिए करोगी ऐसा ही समझ भीजिए चलता हूं तुम्हारा बाला करे बेटा नमस्ते हाई हाई कैसी है आप जा रहे ह है एक अरजेंट मीटिंग है ओके गड़ लग फर वाट वो आपने कहा ना की मीटिंग है तो जरूर कोई जरूरी बात होगी इसी लिए थैंक्स अलोट अब मुझे अगर आपसे फिर मिलना हो तो कोई बहुत ज्यादा इंपोर्टन काम है ऐसा कुछ नहीं है बात करनी थी अब यहां जब एक लड़के की लाइफ में एक लड़की एंट्री लेती है तब उस लड़के के चाल-चलन पूरी तरह बदल जाते हैं यह मुझे आज पता चला अब अब क्यों नहीं पहना है तुमने अब क्या दिन में भी पहनू मुझे रात में पहनने की आगवत है इन में लेट कर मैं कभी खराटे नहीं मारता मतलब मैं सोता ही नहीं हूं सर चीची मेरे कहने का मतलब वह नहीं था बाई यह भी कहने का मतलब वह नहीं था इनका मैं क्या करूँ रात में मेरी वीवी सर पर मारती है तो सर ना फट जाए इसलिए पहनता हूं क्या बात है सर आप इतना हस क्यू रहे हो मेरा सर देखकर समझ ले यह बताओ तुम क्या करती हो अरे सर क्या बताओं आपको सुवे से शांक तक पसीना बहा कर मेहनत करने पड़ती है ठक जाती हूं सर पेट भड़ने के लिए किया कुछ नहीं करना पड़ता है अरे यहां क्यों उतर रहे हूं यहां सामने आवारा लड़के खड़ें आगे चोड़ देता हूं बहुत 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 शुक्री है सर थैंक्यू इतना लेट क्यों हो गई मुझ्से पोच रहे हो उनसेपुछो ठीक है सर ठीक है इतना लेट क्यों हुआ क्या लेट तुम अंदे हो गया कितने ट्राफिक थी ठीक है चला अपनेन नंबर दे मेरा नंबर किसी है देता है कि नहीं ठीक है लिलो 92484-8737 श्याणा मत बन दलाली का काम कर रहा है दलाली का काम कर रहा हूं मतलब यह क्या बोला क्या कहना था दिल की बाद दिल में रखने से दिल का बोज बढ़ जाता है ऐसा कुछ नहीं है दरिसल आपकी रिच्छनेस में और आपकी कैरेक्टर में बहुत फर्क है स्पूर्ति मेरे रिचनेस से केरेक्टर जादा दिख रहा होगा लेकिन इस मामले में तुम मुझसे दो कदम आगे हो मैं नहीं नहीं मैं रियली मीन इन मैं मेरा हमारा ऐसा सब लोग कहते हैं लेकिन सबको अपना कहना आपका बड़ पने इसलिए आप किसी का भी दिल बहुत जल्दी जीत लेती हो इंक्लूडिंग में that's why I like you a lot क्या कहा आप ने मुझे I can't believe it स्फूर्ति तुमारा नाम ही स्फूर्ति दायक है keep going नमस्कार नमस्कार देखा जाए तो सरकार का हर काम टेंडर के जरिये ही किया जाता है पहली बार हम किसी प्राविट कंपनी के साथ मिलकर काम करने के बारे में सोच रहे हैं आज की मीटिंग इसलिए बुलाई गई है एशिया का सबसे बड़ा पाव प्लांट हमारे करनाटक में ही है लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि सबसे ज्यादा पावा की प्रॉब्लम भी हमार यहां है इस प्रोजेक्ट से क्या फाइदे हैं क्या मकसद है इन बातों को आपके सामेर रखने के लिए दो शक्स डीटेल्स देंगे प्लीज एक्स्पेन तो अस येस मेंड़ा इट्स अ फैंटास्टिक प्रोजेक्ट इससे पावर प्रोब्लम सॉल्व हो जाएगी और वो सब मुझ में है तो अगर ये प्रोजेक्ट मुझे मिला तो आप लोगों के सारे सपने मैं साकार करूँगा बैट्स आप हाई एवरिबड़ी आप विराट प्रसाद फ्रम प्रसाद ग्रूप्स मेरे फ्रेंड ने पावर प्रोजेक्ट बड़े अच्छे स्टाइल में समझाया मेरा इंटेंचन भी वही है स्टेट को पावफुल बनाना पर मेरी स्टाइल जरा लगे प्लीज कोपरेट हमारे स्टेट में छे तरीके से पावर को जनरेट किया जाता है कोल बेस में 44.9% गैस 23.3% हाइट्रो 6.9% रिनूवल्स 3.6% नूकलियर से 20.3% और पेट्रोल इस 1% मतलब सबसे ज़्यादा 44.9% फ्रॉम कोल मतलब थर्मल पावर प्लाइंट एक्स्टेक्शन मतलब पावर एक्स्टेक्शन इस रिडूस फॉर 5% गैस नूकलियर पेट्रोल से जो पावर मिलती है वो हमें बहुत कॉसली पड़ती है इतना ही नहीं किसानों को MNC कंपनीज को सबसेड़ी देनी पड़ती है इस वक्त हमारे पास कुल हाइड्रो पावर प्लाइंट 20 हैं उन में से 6-8 यूनिट काम नहीं कर रहे हैं सिर्फ मिसिसिपी और नाइगरा से पूरे अमेरिका में पावर सप्लाए होता है बट इस नोट आपनिंग यर्डंट नूओ वाई कि यह तो मेरी किये गराएं पर पाने फेर देगा भवीश में हमारा राज्य पावर के मामले में सबसे आवल रहेगा इसकी तो आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा फंटास्टिक यू विल दू इट थैंक यू बहुत बड़ी खलती करने जा रहा है मदमस्त हाथी पर कोई सवारी नहीं करता है एक होशियार महावत को मदमस्त हाथी परेशान नहीं कर सकता कड़कती बिजली के सामने आने की कोशिश अच्छी बात नहीं है बिजली की पावर को अपने कबजे में लेकर उसकी पावर को आजमाने वाला नाम एकी है विराट अभी विराट होगा आगे खाक हो जाएगा सामने सांड खड़ा ये सोच कर भागने वालों में से मैं नहीं हूँ कि देख लिया मेरी पावर को सिर्फ एक इशारा और तू उसको प्यारा हूँ सुन पूरे राज्य को पावर देने का प्रोजेक्ट मैंने हाथ में लिया है तो सोच मेरे हाथ में कितनी पावर होगी की बादर सबोर के राफ पावर है थलूब नहीं कितने सीजार वससे प्यारा कि की ब्हारी बठाब दियां Act पावर को कि दावर झाल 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 इसके पहले भी तुने एक बार मुझे मारने की कोशिश की थी, बट नहीं हो सका, ट्राइ अगें अगें अगें, तु विन इट, बट डोंट बैट ओना डेड हॉर्स देश को बर्बाद करने के नियत वाला, बजजाद, घदार और एक नंबर का देश द्रोही, तु है हलो सर, दिनेश, सर, इस प्रोजेक्ट के लिए हमें नए लोगों की जरूरत है, तो जितनी जल्दी हो सके फ्रेश टीम को फॉर्म करो, सर, हमारा सॉफ्ट्वेर पार्क फिनिशिंग स्टीज में है, उन्हें बुला लूं क्या? नो, उनका एक कमिट्मेंट है, उनको डिस्टब मत करो, अगर चाहो तो बाहर से रिक्रूट कर लो, अगर जरूरत पड़ी तो हम उन्हें शिफ्ट करेंगे सॉफ्ट्वेर पार्क, येस सर, दिनेश, लास्ट वी के कमपनी सेमिनार में गए थे न, येस सर, इंटेलिजिंस India Tech Park, exactly, तुम इमीजेट उने फोन करके हमारी situation को explain करो, और हमारी requirement बताओ, might be they can help us, मुझे लगता है कि उनके पास interaction करने के लिए काफी promising लोग है, I think it's a better option, sure sir, within 10 minutes I'll get back to you sir, yeah, hello, sir, this is Dinesh Kataria, from Prasad group of companies, hello sir, it's me Chetan, from Intelligence India Tech Park, कौन है, किस से बात करनी है, पता नहीं तुम कैसी दिखती हो, लेकिन तुम्हारी आवाज कमाल है, वा, मुझे तो बस तुम्ही चाहिए, ए तुझे पागल कुत्ते ने काटा है, पता है तुझे तुझे किस से बात कर रहा है, सुन, आवाज नीची रख, मैं अच्छे से जानता हूँ, तो रात में कितना बिजी रहती है, हम कैसे कस्टमर है, यह मामू से पुछ ले, कौन सा मामू, अरे, जो हमें आइटम सप्लाई करता है, एकदम टॉप, वह ही मामू, एए, एए, एइ, एई, एए, अरे, अरे, बामरे, भूकम बाया, बचाओ, जमीर हिल रही है, हम सब मारे जाएगे, अरे कोई बचाओ, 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 पकोई नहीं बचाईगा, मैं तुम्हें फुटबल बना कर दोंगी, पहले फोन पर कौन बात कर रहे है, देखो, तुम्हें कैसे पता चला मार्केट में आये हुए फल को सबसे पहले कॉंटेस्ट करता है ब्रोक है तेरा काम नहीं पड़ गया हो तो मेरे पास भीज़दे किसे कहां भीजू से जानता हूं मामू बहुत रात हो गई है अरे टीप थोड़ी जाधा ले लेना देख इज़द से तु फोन रख दे वरना पुलिस को बुलाऊंगा पुलिस पुलिस तु अगर अभी ले करके नहीं आया तो तेरे घर पुलिस मैं बेज़वाऊंगा मुझे माल नहीं मिला तो धन्दाबाद अट भी छोड़ोंगी नहीं और तु भी सुले कमीने तेरे मुपे माटी गिरे दलाली का धन्दा शुरू कर दिया अट भी छोड़ोंगी नहीं मैं मैं अगल तु नहीं किया अगल को लगेषा नहीं थॉरॉ अब तक के हर एक राउंड में यह रॉल टॉपर्स प्रोजेक्ट के डिटेल के बारे में दिनेश आप लोगों को ब्रीफ करेंगे आप सबको अपने अपने डिपार्टमेंट में काम करना होगा कि सीखना ही जिन्दगी है और जिन्दगी एक किताब की तरह है सीखने वाले स्टूडेंट्स भी चाहिए और सिखाने वाले टीचर्स भी चाहिए सो आप फिल्ड वर्क डिपार्टमेंट्स के हैं सीखिए ओके सर फाइनली मेरा एक ही मश्वरा है मैं अकेला आगे नहीं बढ़ सकता मुझे आप सब की जरूरत है सो बी विट मी आई विल सर बट सोच लो सुबह काम पर आने का कोई टाइम नहीं और रात को घर जाने का भी किसी एक को सचेश्फुली ग्रो होने के लिए उसमें एक लिस्ट किसी एक को सचे दिल से डेडिकेशन देना पड़ता है वैसा डेडिकेशन मेरे पास है आप प्र आप अपने प्रूपे था आज पांच रूपे कैसे हो गया भाई साब हमारा धंदा भी बिल्कुल शेर तरता है कुछ पता ही नहीं चलता है बहन थोड़ा डिसकाउंट कर दो ना सुनो स्यादा किछ किछ मत करो अरे तुम क्या चानों पैसा कमाना कितना मुश्किल है अभी तुम यह सब नहीं समझोगी शादी के बाद सब पता चलेगा चुपड़ो नुबता है बहुत बढ़ा हाई बृती दोनों में कौन सुपरस्टार है अभी भी कनफ्यूज हो क्या बात है आज तुमारे घर में लक्ष्पी पूजा नहीं तो क्यों वो क्या है पूजा के लिए पंडिची को लेकर जा लीए इस लिए अरे पंडिची नहीं है हमारा रिष्टे रहा है यह नाम देखते रहने दो मैं हां करूंगी तब ना येस यूरा राइप आप एक काम करो है पहले आप इन्हें घर पर ट्रॉप करके आजा उसके बाद हम दोनों लोंग ट्राइब पर चलेंगे ओके ओके यूरा राइप या सूपर हाई हाई आप वही हीरो है ना आप है कौन ये क्या कह रही है वही उस दिन जो रोड़ पर फाइट हुई थी कुछ याद आया ये बताईए आपके सिर्फ हाथ स्टील के है या पूरी बॉड़ी स्टील की है अच्छा ये बताईए आप खाते क्या है खाना खाता हूं हमारे घर के सारे मर्द भी वही खाते हैं लेकिन मंत्र के अलावा कोच नहीं आता है अब है कौन प्रीथी पुरोहित ये नाम ना मे मैंने प्रीथी को रखकर पुरोहित कट कर दिया आपका नाम विराट विराट प्रसाद के इस भगवान के प्रसाद हो अपने मम्मी पपा का प्रसाद करेक्ट वो भी भगवान ही है ओके आप यहां कैसे तुम जान पैचान हो गई अब फ्रेंस अब फर्मालिटी की क्या ज बताईए अब यहां कड़े बोर नहीं हो रहे हैं तूम हो ना हम्यां तुम सब कहा चले गए थैयर को यहीं है क्या क्या तुम्हारे दिश्टब करने के लिए सौरी और तुमने मुझे दिस्टब किया इसके लिए थैंक्स विराट फिर कब मिलोगे यहां हमेशा अता रहेगा बाइब ब्रदर बाइब कि आघ मेंजिए मेशमेश अ मिलोगे रहे इंट संव बाइब भाष एं एक कांश विला भू आ रिए बाइब पहर दूोचिंघ समय यप, okay sir. Sir, you have any project plans? Yeah. केर्ती? Yeah, sir. Thanks. Sir, project plan. Hope this is what you're looking for. Yeah. Dinesh, शरुबग सभी तक नहीं आए है. शार पांच बजे मीटिंग है. सारी फाल सुनी के पास है. Oh, sorry sir, I forgot. Excuse me. Yeah, boss is living. Yeah, yeah, okay, okay, fine, bye-bye-bye. I will call you back. Sir, वो अल्ड़ी स्पॉर्ट पर है, and these are the papers. You're too smart, Kirdi. Kirdi, come with me. मुझे मेरा पैसा वापस चाहिए. लेकिन वो पैसा तो मेरे पती का है, या? उन्हे में जानदा तक नहीं. अपनी रिलेशंशिप अच्छी रहेगी, और मेरा काम स्मूदली होगा, ये सोचा था मैंने. उस पैसे को, मैंने इस रिष्टे की कीमत पर दिया था. ये प्रोजेक्ट, मेरी ही कमपनी को मिलना चाहिए. वरना मैं मीडिया के सामने जाऊंगा, और बताऊंगा कि 100 क्रोर रिश्वत ली है आपने. जब तुने पैसे दिये थे, उसी वक्त वो सारे पैसे, मैंने अनाथ आश्रम और स्कूल में डोनेट कर दिये थे. अब अगर तुमने किसी से कुछ भी कहाना, तो मैं सबसे कहे दूँगी कि मेरे विरोधी हूँ कि यह मुझे फसाने के लिए एक चाले है और कुछ नहीं. इसलिए चुप चाप यहां से निकल जो, वर्नौ. यह मत भूलो, तुमारी गॉवर्मेंट अगर चल रही है, तो हम जैसे बिजनसमेन की वज़े से. समझ गई न? तुम जैसे दमकी देने वाले, नजाने कितने बिजनसमेन चेल में रोटियां तोड़ रहे हैं. तुम्हें भी खानी है, तो बताओ. तुम जैसे लोगों के आगे जुक कर, अपनी कुरसी बचाने वालों में से मैं नहीं हूँ. मैं अपने सपनों को खुर्बान कर सकती हूँ, पर आदर्शों को नहीं. अव गेट थे हल आउट आउट आफ यहूँ. एक आम इंसान की तरह संजा रहे हैं. अगर सी एंग की तरह आडर कर दिया, तो जिंदगी भर अफ्सोस करोगे, कि आखिर में पैदा ही की किया हुआ. वाव, ब्यूटिफुल, हाई किर्थी, तुम वहीं क्यों रुख गई? सर, आपका घर तो मुझे मैसूर का… जू जैसा लग रहा है क्या? नहीं, पैलेस जैसा लग रहा है. बैठो नाष्टा करो. इस ओके सर. नाष्टा करने के लिए शर्माने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें दुबारा पूछने की आदत नहीं है. यहां का टेस्ट लग जाएगा तो डेली आएगी. सर, साड़े ग्यारा बजे बैंक ओफिशल्स के साथ मीटिंग है. एंड एरिया सर्वे के लिए एक टीम भेजनी है. हाँ. माजी, नमस्ते. ममी, यह कीरती है, मेरी मा. नमस्ते, माजी. बहुत टैलेंटेड है, इस वक्त नए प्रोजेक्ट में हमारे साथ काम कर रही है. मेरा बेटा किसी को करीब आने नहीं देता, तुम बहुत लखी हो. सर, कोई स्पूरती नम की मेडम आई है. ठीक है, उन्हें अंदर भेज दो. हाई, स्पूरती. हाई, आप कैसे ही माजी? मैं ठीक हूँ, बेटी. बैठो ना. जी. दो-दो लड़्डू आ गए तो काले जामून का क्या काम? मैं निकलता हूँ. नाश्ता कर लो, बेटी. मैं नाश्ता करके आई हूँ. कल हमारे घर में छूटा सा फंक्शन है. आप लोगों को जरूर आना है. कैसा फंक्शन? मैं एक बच्ची को गोद ले रही हूँ. आपको आकर उसे आशिरवाद देना है. जरूर आएंगे. अब मैं चलती हूँ. स्फूर्ती, शी इस कीरती. नाइस मिटिंग यू. सेम यह, कला आप भी आईएगा. अब मैं चलती हूँ. ममी, मैं इनने छोड़ कर आता हूँ. ये! अरे ये क्या हो इसे? इस कामेंग! इतना बिजी मैन और… ये! मेरे लिए अपने सारे काम छोड़ कर आ रहे हैं. ये! जब मैं उनके घर गई न, तो उनोंने खुद मेरा स्वागत किया. सच में उसे ने आकर इसे किया. ये! मुझसे कहा कि यहां बैठो और हमारे साथ नाश्ता करो. फंक्शन के लिए जब बुलाया, तो आइविल कम ऐसा कहा. अच्छा? इतना ही नहीं, वो मुझे बाहर तक छोड़ने भी आए. फाइनली उन्होंने क्या कहा जानती हो? आप एक बच्चे को गोद ले रही हैं. फिर आपकी शादी, बच्चे, इसका कोई आइडिया नहीं है क्या? ऐसा कुछ नहीं है, वो भी हमारे साथ रहेगी. अपंग बच्चे, मंद बुद्धी बच्चे, HIV पेड़े, जिन्हीं दुनिया नफरत से देखती है, वो भी उन्हीं की देन है. उन्हीं बच्चों में से ये भी एक बच्ची है. मतलब हैंडिकाप है? नहीं, HIV positive. यह नाम सुनते ही कितने लोग भाग खड़े होते हैं. ऐसे बच्चे को आप गोद ले रही हैं. Really, you are great. That's why I like you so much. That's why I like you, ऐसा कहा. सिंदगी में सबसे मुश्किल काम है इंतिजार करना. तुम सब इंतिजार करने के लिए पैदा हुए हो. और तुम्हारा दोस्त इंतिजार करवाने के लिए है. उसके बारे में ऐसी बाते मत करो मैडम. जानती हो कौन है वो? हाँ, वो कोई करोडपती है क्या? जी हाँ, करोडपती ही है, प्रसाद Group of Companies का चेर्मेन. तो फिर अगर वो चाहता तो अपनी कंपनी में तुम लोगों को जॉब दिला सकता था ना? फ्रेंड्स को लेबर बनाकर उन पर हुकुम चलाना वो पसंद नहीं करता. दोस्तों के पीच छोटा, बड़ा, अमीरी, गरीबी ये कोई फर्क नहीं होना चाहिए, यही वो चाहता है. नहीं, नहीं, हम सब को सेटल करने के लिए इस गैरेज के लिए लोन उसी ने दिया है. क्या? वो इतना कंजूस है? हम सब लोग अपनी जिम्मेदारी खुच समझे, यही उसका मकसद है. यह हो सकता है वो तुम लोगों के सामने नाटक कर रहा हो? जिन्दगी बर कोई नाटक नहीं कर सकता, सच्चाई कभी छुप नहीं सकती है मैंड़ा. वो ग्रेट है. अरे, तुम उसे वो क्यों कह रही हो? हाँ, वो मेरा भी फ्रेंड है ना? एक दूबार मिलने से फ्रेंड हो गये क्या? लड़कियां सुरज की किर्णों से भी फास्ट होती है, यह तुछ नहीं पता. देखो. लड़कियों को मैं फास्ट तो समझता था, लेकिन इतनी फास्ट होती हैं, तुम्हें देखकर कनफर्म हो गया. हाई, प्यारों. हाई, गुरु. हाई. आओ, पृति. गुरु, टाइम हो गया, पूजा शुरुत. चलना, यार. आओ, आओ. क्याव गच्ट लंडूपम, सिंगंधंचमनोहरं, कपिलागरतसंयतं। दोपोयं प्रतित्रिश्यतं। थिव्या दूपम्दरिशयामी. आतीलो बेटी. अब सभी अख्शत डालेंगे. आल दबेस्त त्यारों थेलो तुम कोई गिफ्ट ने दोगी क्या है यह लो बस इतने से काम चल जाएगा क्या यह भगवान का प्रसाद है यह बहन इसके अलावा आप क्या दे सकती है भगवान के आशिरवात से बढ़कर मेरे पास जो कुछ भी है वो ले लो विराट के विष्ट लोन चुकाने के लिए और मेरी विष्ट काम्याभी के लिए इसलिए अब मैं जब भी आओं इस बहन को भर बूर प्यार देना देखा गुरू यह क्या कह रही है इसलिए तो मैं इसे बहुत पसंद करता हूँ समझ गया इसलिए मैंने पहले ही मना किया था तुझे पता नहीं यह कौन विराट है पापा इज़्जत से बात कीजिए इज़्जत कवाकर मैं अपने साथ बच्चा लेकर नहीं आई हूँ सौरी दीदी मैं उसे प्यार करती हूँ आप सब उन्हें एक बार देखकर फिर डिसाइड कीजिए सुन लिया भागिवान जाने से पहले हाथ पर जोड रही थी और आप देखो और कर रही है इसलिए कहते हैं कि विद्या लोगों को अकलमन भी बनाती है और साथ में बिगा पर वो भी तुझे पसंद करता है बिलकुर वन्हा वो ऐसे मेरे बुलाने पर यहां अपना काम छोड़कर क्यों आते आयलाइक यू ऐसा क्यों कहते सफूर्थी आयलाइक यू के कई मतलब होते हैं सच कहा आयलाइक यू कहना कोई बड़ी बात नहीं है फिर भी आई नीड अगर तेरा यही फैसला है तो आज से तेरे ले इस घर में कोई जगह नहीं अगर मैं आपकी मर्जी से शादी करूं तो मैं इस घर में रह सकती हूं इसके क्या गैरंटी है बाबुजी इसे उचलने दो बाबुजी वो लड़का इसे हां करेगा तब ना करेंगे और तुम स हालो हाय स्पूर्ती मुझे बात करनी है थोड़ी परस्नल है मीटिंग खत्म होने में और एक घंटा लगेगा उसके बाद हम कहां मिल सकते हैं कहां क्यूं हम अपने ओफिस में मिलते हैं लंच में और के बाई हेव ग्रिट डिड अवर्टिंग इस ओके विराट हम आपके सा हम अंध्यरी से जुझने वाली जनता को आप रौष्नी जरूर देंगे वक्स तरा तो हमें अंध्यर घेर लेता है मैं रौष्णी देने वाला कोई महात्मा हूं गया अन्धERी का अहसास सबको है विराट्र लेकिन आप रोश्नी दे रहे हैं और यहीआपकी एक महान सोच ह थेंक यू सर इस्माइब प्लेशर थेंक्स लॉट सर क्या है किर्थी मुझे आप से एक इंपोर्टन बात करनी है जिमर में बात करते हैं हाओ ओ एनसिन हेलो हाई विराट मेडम बॉस तो मीटिंग में बेठे हैं ए मोटे फोने दे किर्थी तुम कुछ कहना चाहती थी ना वो वह अहां जुस्त अ मिनिट सुरी स्फूर्थी मुझे अर्जन कॉल आया तुम्हें क्या कहना था जी वह वह हाई विराट बस इसी की कमी थी क्या गुरू आज तो तुम्हारी लाइफ बिल्कुल कलाफुल लग रही है यह केर्थी यह स्फूर्थी और शी प्रीथी हाई बोलो स्फूर्थी तुड़ी पर्स्नाइब कोई बात नहीं है सब अपने ही है आज तक मैंने समाज सिवा के अलावा कभी अपने बारे में कुछ सोचा ही नहीं लेकिन आप से मिलने के बाद मिलने के बाद मैंने नहीं सर्व बिफोर दाट आइव वान टूसे सम्थिंग सो बलो मैं गाव से शहर आई हूं तो इसकी पसंद हो, बट मेरे लिए तुम मेरी जान हो, इन्हें पहले मैंने पसंद किया था, तुम दोनों से पहले मैं इनसे मिली हूँ, फोर्स्ट लास्ट करने से ज्यादा बेस्ट कौन है ये इंपोर्टेंट है, क्योंकि हमारी लाइफ का सवाल है, लाइफ, लाइफ, शट आप, मैं रहूँगी, फोर्स्ट लाइफ, नहीं, वो मेरे है, तुम चुप नहीं रह सकती क्या, वाइशुड आई, क्योंकि शट आप, स्टॉप इट, तुम लोग क्या समझ रहे हो, जरा सा अपनापन क्या दिखा दिया, तुम तीनों तो मेरे गले ही पढ़ने लगी, तुम सब एजुकेटेड हो न, प्यार को तुम लोग क्या समझते हो, पूछते ही मिल जाता है, चाहोगे तो हासिल हो जाता है, या फिर मांगने से मिलने वाली भीक है, नहीं, ये दो दि जाको, अब तुम्हारे बगार जीना बहुत मुश्किल हो गया है, लेकिन मैं तो जी ही नहीं पाउँगी, मैं अपनी जान दे दूगी, अफकॉर्स, मैं जीऊंगी तो तुम्हारे साथ, वरना जान दे दूगी, मैं खुद को फासी लगा लूँगी, मैं तुम्हारी पहले साथ नहीं हूं कि थीख है वो हमेंसे कौन है बताओ देखो तुम सब ने अपना-पना फैसला सुना दिया मुझे अपना फैसला सुनाने के लिए टाइम चाहिए कितना टाइम? पता नहीं जब सही वक्त आएगा तब मैं बताऊंगा वैसे एक सच बात सुन लो मैं तुम में से एक से सच में प्यार करता हूँ और वो जब मैं बताऊंगा, तो एक को खुशी मिलेगी और दो को शौक जिसको खुशी मिलेगी, उससे ज़्यादा बाकी दोनों को संभालना ज़रूरी है हम इतना इंतिजार नहीं कर सकते जिससे प्यार पर भरोसा है, उसे नामुम्किन कुछ भी नहीं है सच्छा ही एक दिन सामने आ जाएगी, बेटर यू पीपल रिलाक्स मैं तुम में से एक से सच में प्यार करता हूँ मैं तुम में से एक से सच में प्यार करता हूँ मैं तुम में से एक से सच में प्यार करता हूँ या सिंग विराट, तुझे समझाने से कोई फायदा नहीं अब हम दोनों के बीच होगी सिर्फ जंग, आज से तेरी उल्टी गिन्ती शुरू हो गई, या तो तू रहेगा या फिर मेरे फूल फ्रीडम हलो, क्या हुआ, तेरे बॉस की भट गई क्या, तेरे से बात करने के लिए मेरे बॉस क्यों चाहिए, मैं ही काफी हूँ, चल भोल, इडियट, एए, एए, तेरी तो, अबे मेरी नहीं तेरी तो, एए, मुलकट माता के मंदीर के मेले की तरह तेरे मूँ में सलिया घुषड के बंद कर दूँगा, यू प्लदी, देख, देख तू फैमिली तक मत पहुँच, तो बहुत लखी है, बेटा, एक साथ, तीन-तीन लड़किया प्यार करती है, सच में, मेरा काम आसान हो गया, ये बता विराट, उनमें से तुझे कौन पसंद है, प्रिती का नेचर कैसा है, इदम लड़के जैसा मेडम, लड़के जैसे नेचर वाली लड़की से कैसे शादी कर सकता है, कहे, तुझे किर्ती और स्पूर्ती में कौन पसंद है, मैं उससे बात करूँगी, मम्मी, प्लीज मम्मी, क्या हुआ बेटा, आपको पता है, वो तीनों लड़किया किस पोजि प्लीज करें, बिकोज लाइक देम, फोर वेरियस रीजन्स, सही वक्त देखकर उन दोनों को कन्विंस करके, बड़े प्यार से मैं अपने प्यार को बचा लूँगा, ठीक है, लेकिन मुझे तो बता ही सकता है, कि तो किस से प्यार करता है, मम्मी, आपको बताया बगार मैं पसमें क्यों लड़ रहे हैं, किसी दोग को तो बैक आउट होना ही है, तो तुम दोनों हो जाओ, देखो, तुम दोनों मेरी बेहन जैसी हो, सो तुम दोनों ही ना कर दो और मुझे शादी करने दो, एक बात बताओ, हम में क्या बुराई है, अपना थोबडा देखा है तु हम तीनों बहनों की तरह हैं, तो तुम भी मेरे रास्ते सर्चा, एक्चुली, पहले मेरा शादी का ऐसा कोई भी इरादा नहीं था, लेकिन अब घरवालों के लिए, मैं भी वैसी हूँ, मैं विराट को अपने घर ले जाकर, अपने घरवालों को मना कर, तो तुम दोनों का किर्ती, यह तो बड़ी ही ना समझ है, और तुम भी उससे कम नहीं हो, हाँ जोमी बहुत लगना है जोमी, मत परो, तुम्हेरा ऐसी गलती नहीं करूंगा क्या कहा था तुने, मुलकट माता के मेले में जैसा होता है, वैसा ही करेगा, अब दिखाता हूं तुझा, अरे बाबरे, उस दिन तो इसी की बात कर रहा था ना ये त्रिशूल तेरे मोह में है, और ये हुक तेरे पीठ में फसाओंगा, फिर तु माता से अपनी जान की भीक मागेगा सर, मैं तो श्री गनेज जी के बाजू में बैठे चुहे के जैसा हूँ, जब गनेज जी सामने होता है, तो मैं शान से अपनी मुझे घुमाता हूँ, और जब गनेज जी चले जाते है, तो मैं बिल में घुस जाता हूँ, सर, बिल में घुस जाता हूँ तुझे बिल में घुसने की कोई जरूरत नहीं है, मैं तुझे फुक में लटका देता हूँ अब बुला, तेरी खाल उधरते देखकर तेरे बॉस को मेरी थाकत का एसास होगा नहीं बॉस, नहीं मुझे चोड़ दो, नहीं, नहीं, बॉस हो, तो तू आ गया, अफकोस, लेकिन एक बात सुन, मुझे बुलाने से पहले सोचना चाहिए था, मेरे जाने के बाद, तुझे अफसोस करना पड़ेगा, लेकिन क्यों, तू बवंडर है क्या, बेलकुर, इज्जत से नंदी की तरह सर जुकाएगा, तो तू बच जाएगा, अगर सींग मारने के कोशिश करेगा, तो जान से जाएगा, सर जुका, मैं सिंग हो, जिसका सिर कभी नहीं जुकता, सर उठाकर खड़ा रहना स्वाविमान का लक्षन है, सर जुकाना इजजत का लक्षन है, सर घुमाना घमंडियों का लक्षन है, और ऐसे ही सरों को जुकाना इस विराट की स्पेशालिटी है, लोक, तूने मेरे प्रजेक्ट को मुझसे छीन लिया, सीम के साथ जो मैंने रिलेशन बनाया उसे बिगार थिया, तेरी वज़े से मुझे बहुत लॉस उठाना पड़ा है, सो, या तो तू मुझे अपना बिजनस पार्टनर बना ले, या फिर मेरे नुकसान की भरपाई कर शेर कभी भी कुट्टे के साथ नहीं रहता, मेरे साथ दुश्मनी महगी पड़ेगी, मेरे अंदर दो गुण है, अच्छे आदमी को लेने के लिए, यम भी आ जाये तो उसे भी लोटा सकता हूं, लेकिन बुरे आदमी को मैं खुद ही यम लोक पहुचाता हूं, किसका होगा यह पता चल जाएगा, अगर तु सच में मर्द है, तो इस मोटे को छोड़ा कर ले जो सेंग, मर्द क्या होता है यह आज देख लेना, तभी तो तुझ जैसा नामर्द सीख पाएगा अल दे बेस्ट अल दे बेस्ट अल दे बेस्ट जाएगा अल देख बेस्ट गाव्ग। कर दो कि अर्ड पर चाल टुिर बार खुट अजय सुपट से छिछ कि अंध बार्ड़ में युट वार खुट अब क्या हुआ उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता प्यार करता हूं ऐसा भी तो नहीं कहा ना पापा हर बात विश्वास पर होती है और वो विश्वास मुझे है विश्वास ये देख कितना अच्छा विश्वास है ये मासूम विश्वास पही पल रही पापा आप मेरे मामले में दीदी का एक्जामपल मत दो तो अब क्या करोगे बेटा हो सकता है वो लड़की मैं ही हूँ कॉन्फिडेंस होना चाहिए लेकिन और कॉन्फिडेंस नहीं इसे कहते हैं सेल्फ कॉन्फिडेंस इसलिए खुट टूटा हुआ नारियल बनकर तुम तीनों को प्रसाद बाट रहा है दक्षुना ना मिलने पर जैसे आप घूरते हैं वैसा हमारा प्यार नहीं है देख लो भाग्यवान कैसी बाते कर रही है अरे मैंने कभी ऐसा किया है क्या प्रसाद जब खत्म होने लगता है तब आप बाटने में कजूसी क्यों करने लगते हैं देख किर्दी तेरा प्यार कहां तक पहुँचा है ये तो मैं नहीं जानती सच में अगर तुमें वो चाहिए तो पहले उसके दिल में प्यार जगाना होगा खुद को बरबाद कर चुकी है अब उसे पाठ पढ़ा रही है पापा आप ज़रा चूप रही है तुम बोलो दीदी मुझे ही चूप कर आओ मेरी इसाब से तो हेल्प ले ले किसकी लूप चाहे वो लड़का हो या लड़की दिल की बात हमेशा फ्रेंट से कहते हैं उसके क्लोज फ्रेंट्स कौन-कौन है ये पता लगाओ और उनके जरीए विराड के दिल में तुम्हारे लिए प्यार है या नहीं एजी लिए पता मेरी इसाब से उसकी मा से बात करना ज्यादा अच्छा रहेगा बक्वास आइडिया अरे कुछ दिमाग से सोचना यार अरे उसकी मा सेंटिमेंटल है कुछ नहीं हो पाएगा करेक्ट उसके साथ ए तू भी इसमें मत बोल हां सोरी सोरी उसके साथ 24 आस कौन रहता है कि मुझे आपसे एक हेल्थ चाहिए थी किसलिए और क्यूं ये मुझे पहले जानना है मेरा सपना है कि मैं आपके घर की बहु बनू माजी तो आपकी रजामंदी जरूरी है ना विराट के रजामंदी की जरूरत नहीं इसलिए तो आपकी मदद चाहिए उन्हें क्या क्यूंद है मैं उन्हें कैसी लगती हूं उनका पहनावा रहने की जगे उनका खाना सब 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 ठीक है कि कि है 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 ऐसी चाहे विराट को बहुत पसंद है उसका स्टेटस इंपोर्टन नहीं है कैरेक्टर इंपोर्टन है वह साधा जीवन उच्विचार वाला आदमी है हाहा काम के समय जो काम चूरी करता है ऐसे लोगों को विराट जरा खालते हैं उन्हें अपनी जिंदगिए काम से बाहर कर करें चिए मैं में विराट से बहुत प्यार करती हूं आप लोग मेरी हेल्प करो प्लीज लगता है यह सच में हुआत से यह मेरा ही घर है ना डांस पार्टी चल रही है क्या अरे बापरे सारी चुड़ेल मेरे घर में इकठा होकर औरकेस्ट्रा का डांस कर रही है क्या बात है आज मेरा घर संडे बाजार की तरह सजा क्यों है आज से पहले तो यह जंका अखड़ा हुआ करता था इसका सीक्रेट क्या है यह पता लगाना होगा देख बेटा बहुत अच्छी लड़की है बिल्कुल सही जोड़ी है सही जोड़ी है अरे एक है उसे ही में ठीच से संभाल नहीं पा रहा हूँ तुम यह क्यों आई मुझे तुम्हारे बॉस की पूरी डीटेल चाहिए किस लिए मैं तुम्हारे बॉस से शादी करना चाहती हूं और हमारे बच्चे पैदा होंगे और उसके बाए रुको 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 तुम्हें ऐसी बाते करने में शर्म नहीं आती अगर मैं शर्म करने लगोंगी तो कोई तुम जैसा मिल जाएगा जो मुझे बिल्कुल नहीं अगर तुने मेरा कहा नहीं माना तो मैं इन सबसे ऐसा कहूंगी कि हम दोनों के बीच को चल रहा है एजी क्या है जी मान जाओ ना क्या मान जाओ ना मान जाओ इससे पता चलता है कि उन तीनों के प्यार को मुझसे ज्यादा तुम लोग बहतर समझ पाए हो मतलब उनका सपोर्ट करो उनका सपोर्ट करेंगे तो कंपणी का काम कौन करेगा तीन इमारे गैरेज के क्या होगा जो भी तुम लोग का लॉस होगा मैं भरके दूंगा क्यों कि तुम सब मिलकर मुझे एक लाइफ पाटनर ढूंड के दे रहे हो ना क्या बात है गुरू लोग तो में ही परिशान हो जाते हैं और तुम्हारे भीचे तीन तीन पड़ी है कैसे समवाल होगे तीन लड़कियों को देख चुका है दो लड़कियों को पसंद कर चुका है उसमें से एक सिलेक्ट होगी एक मिनिट मैं मिस्टर शर्मा बोल रहा हूं बोलिये कैसे सर सिंग के जीते जी हमें कभी भी आराम नहीं मिलेगा सर आसपास के गाउं के लोग आ गये हैं वो प्रजेक्ट नहीं बनाने देंगे ऐसा कह रहें तो हम क्या करें सर डोंट वरी उन को किनित का बच्चा यहां बैठके क्या कर रहा है क्या हुआ फुआ यह वरी नयुक्त को형 completely कि और उस्सें रहे हुआ आइफ की कॉंपर सिवक्त अचैंस मुझे ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है चल फूट यहां से बे कहा चल फूट यहां से पता नहीं वो किसी लड़के को चाहने लगी है लेकिन वो लड़का इसे नहीं चाहता फिर भी यह उसके पीछे पागल बनी घूमती रहती है एक आशिक के साथ देवफाई मेरी प्रिती किस उसके कट्स उसके सामने हम दूनों जीरो लगते हैं वो तो हीरो दिखता है अरे वो चलेंजिंग स्टार दर्शन है क्या डिट्टो दर्शन जैसा ही दिखता है अरे वापर लड़की को पटाने के लिए उसे मुझसे कॉम्पटिशन नहीं करना चाहिए था एक आम आदमी बेचारा कहां से BMW लेकर आएगा और लड़कियों को तो हवाई जहाज में घूमने का शौक होता है उनका शौक पुरा करने के लिए मेरे जैसी की चड़ी भी दिख सकती है आप भी ऐसा कभी मत करना बाकी उपर वाले की मर्सी प्रसाथ कंपनी प्रसाथ कंपनी प्रसाथ कं पाने के लिए ऐसी फैक्टरी बनाने के लिए आते हो फैक्टरी बना भी लेते हो और उसके बाद क्या कहते हो हमारी फैक्टरी से निकलने वाला पानी और दूआ तुमारे लिए खतरनाक है तो उन सब गाव चोड़कर कहीं आउफ चले जाओ इस वज़़ा से हमें अपनी यह सोने जैसी जमीन तुम्हें कम दाम में बेच कर हमें दूर जाना पड़ता है हमें कोई रामायन नहीं सुनना है भला इसी में है कि तुम आज के आज काम रुख दो मैं यहां पर कोई जहरीली फैक्टरी नहीं बनाने जा रहा हूं मैं इस जगा बना रहा हूं थर्मल पावर प्लांट उस काम के लिए यह जगा गवर्मेंट ने हमें अलोट की है हम वो सब नहीं सुनना चाहते हैं इस काम से हमारे गाव के किसानों को परिशानी हो रही है इ 11,200 एकड़ जमीन है उसमें से सरकार ने हमें 4,860 एकड़ जमीन दी है यहां से तुम लोगों का गाव 50 किलो मीटर दूर है यह काफी लंबी दूरी है इस पावर प्लांट की चिमनी 120 से 125 मीटर की उंचाई की है इससे बाहर निकलने वाला धुआ किसी को नुकसान नहीं पह छोड़ेंगे उस पानी के ठहराव के लिए हम तालाब बनाएंगे वो भी अपनी जगे में आज की नई टिकनालोजी के हिसाब से मैं कहूं तो आने वाले 50 सालों के बाद भी यहां कुछ नहीं होगा यह सब ध्यान में रखकर ही गवर्मेंट ने हमें अप्रूव किया है इ कार पीट तोड़ फोड़ की धंकी दी तो जेल में डाल देगी लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा क्योंकि मैं तुम सब की बहुत इज्जत करता हूं यह बात मैं पहले कह चुका हूं एक्जैम टाइम में बच्चे पढ़ नहीं पाते इसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं तुम्हारे गाओं के हर एक जवान को मैं यहां पर नौकरी दूंगा अगर आपको मुझ पर भरोसा नहीं है तो मैं आपके साथ ऐसी एग्रिमेंट करने को तयार हूं अब बता कि अविनाश बॉस वहां से कोई जिन्दा ना जाने पाए खाथम कर दो सबको ओक्या बॉब तुकाओं वालों को बेवकूब बना सकता है लेकिन हमें नहीं गलती कर रहा है बच्चे जिद में मता पहले प्यार से समझाता हूं वह भी दिल से अगर समझ गए तो बच जाओगे और अगर समझने को तैयार नहीं हुए तो खुद के आवाज भी सुन नहीं पाओगे है जानता है कौनु मैं सिंग का कुट्था कोई था वह तो मेरा फेवरेट है बच्चे का कुट्था कि आवे काい ए्रघ्र क मुन साव्गे आपेस मुन तरिगास। हुआ है कि बुरर कि प्नल चिर को फे खी रर्ड बीत उर्ग जाका है लाप वता प्रशेगान ंंत क स्प preciso हुआ है कि रेसे मेज़缂 उटिको dog को कि ऊगया है है उन्याम Niger रे अजर कि हैंती वियू? कर चार! कर लुड्यो बढ़सा whereby है कर दो से यह कर साम कर दो से यूल हुआ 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 है अब क्या हुआ है अब क्या हुआ वह हम तीनों में से किसी एक को चाहते हैं अब वो लड़की कौन है यही तो नहीं पता वो ट्रबिश मेरा बेटा अलग नेचर का है इतना ही नहीं वो यह नहीं चाहेगा कि उसके वज़े से किसी की जिन्दगी बरबाद हो बीना कुछ सोचे समझे तुम तीनों उसके पीछे ही पड़ जाती हो इससे उसका काम डिस्टरब होता है और तुम्हारी बदनामी पता है यह सब सोचेंगे तो हमारी शादी कैसे होगी हर किसी की अपने अपनी किस्मत होती है अहाम हिम्मत हार कर किस्मत की भरों से कैसे छोड़े इस तरह से नहीं हारते आप ही ने कहा था अफ्कॉस मैंने ही कहा था इसलिए हम उनसे मिलना चाहते हैं प्लीज हेल पस एई इतनी ज कलब भी वही है अपने बेटे को फोन करके बताओ वर्णा हमारी डेट बॉड़ी देखनी पड़ेगी कि क्या वाद है मा तीनों आई हुई है क्या अहां बेटा उसमें से एक तो बिल्कुल लड़के जैसी है ना इक्जाक्ली तुने इन सबसे क्या कहा उस बात को लेकर ये मेरी जान खा रही है ममी साइट पे एक छोटा सा प्रॉब्लेम आ गया वही गाव वालों की थोड़ी सी ना नुकर उन्हें बढ़काने के पिछे सिंग का हाथ है बेचारों को कुछ नहीं पता है भगवार फिर क्या हुआ नो प्रॉब्लेम एवरिटिंग इस सौड प्रोजेक्ट इस आन मम्मी थांक गॉड खैर इन ही क्या जवाब दूं डॉंट वरी ममी ओके बाई टेक के शेर तो वहां है तो रिंग मास्टर से हमारा क्या का सब आगे क्या पता नहीं इस बुढ़े से हमारा का पीछा चोटेगा क्या बुढ़ा अपनी कने का फल भोग रहा है खत्म हो गया सब खत्म हो गया मेरे बाद तेरा ख्याल कौन रखेगा राजे सुन भागवान मेरे कुछ जवाब पूंजी रखी है और इस घर के कागजात वो सब अब तेरे हवाले कामला जी पापा पुर्खों की जो जमीन उस पे जो दो घर है न वो अब तेरे नाम है बेटा तू खुश रहना मेरे ससूर कितने अच्छे हैं लेकिन मैंने इनके बार में क्या क्या नहीं कहां बेटी ओ बेटी हाँ पापा सुनना दामाजी से कहना महरानी नगर में हमारे जो दो घर है ना वो मैंने तुम्हारे नाम कर दी है अब भगवान के लिए वो तुम्हें दहें इसके लिए परिशान ना करें पापा सुन बेटा मुझे कुछ नहीं चाहिए पापा सब बेनों कोई दे दो तेरे इससे का तु रख ले मैं कमा के बना जो मिलता है चुप चुप ले लो बाबो जी आपका इतना इच्छा दिल है यह जाने परिदा मैंने क्या क्या नहीं का बगवान के लिए मुझे आपके लिए ठीक है आपके लिए दूद लाती हूं आज तू क्यों इतना खुश नजर आ रही है जानती है उन्होंने क्या दिया घर दिया अरे बेवकूफ नहीं चौती गली के कोने में वह सुबह से लेकर शाम तक इस्तरी करते थे और खाली समय में वहां पर आराम करते तेरे दिमाग में कुछ गुशागी नहीं या फिर दुबारा समझाने की जरूरत है मेना हाई विराद हाई हाई हेलो हम देखो तुम लोगों का प्यार स्वीकार करने के लिए या मेरे प्यार का इजहार करने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है सो प्लीज गो बैक नो चांस हम लोग यहीं रहेंगे और अपना प्यार एक्सप्रेस करेंगे रिजर्ट लेने के बाद ही यहां से जाएंगे अपके वरक स्पॉर्ट में आपके घर में इन ड्रेसिंग्स ने डेली नेट्स और प्रोजेक्ट वरक में प्रोग्रांग में आपके साथ रहूंगी इपका मनपसंद खानाैं बनाकर आपको खिलाना आपकी सेहत का ध्यान रिखना इन सारी बातों का खयाल रखूंगी तुम्हारा कौन सा एरिया है? मैं यहाँ पर आए हूँ तुम्हारे दिल को संभालने उन्होंने जो एरिया ना कहकर छुकरा दिया है वो मेरा है ठीक है, मुझे कोई डिश्टब मत करना है यह नया केरेक्टर कौन है? मेरा रिष्टेदार है तुम्हें रास्ता दिखाने के लिए आया है? नहीं, मुझे कौन दाना डाल रहा है यह देखने के लिए आया है मतलब? मेरा पहरेदार बनके रहने दो ना, मेरी तरफ से गेस्ट हाउस की रखवाली करेगा आपल आपको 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 से इस सब्सक्राइब चार बोतल के बाद भी नहीं चड़ी नकली है क्या? कि अब कोई बात नहीं मैं पहन लूँगा कपड़े पहनाने के बारे छू रही है उसमें गलत क्या है उसका एरिया है जो मर्जी चाहे वो करे जैसा चाहेगी वैसे यूज करेगी रहने दो तुम्हें कौन समझाएगा तुम तो लड़की ही नहीं हो कंफर्ब करना है हां छी खुद को लवा कहती हो मालेक मेरे एरिया में तो कोई पूजा दक्षिना ही नहीं प्रसाद का तो नामो निशान नहीं है सिर्फ प्रदक्षिन है हलो यह मेरा एरिया है आउट आउट तू क्यों जल रही है उसकी बैटिंग है ओडियंस की तरह मैं चुप चाप नहीं बैठी हूं क्या तू भी बैठ ना तेरे होने वाले पती को किसी और के साथ देखकर तुझे दुख नहीं हो रहा तेरी पार प्रीति हम दोनों का हाल एक जैसा ही है इस तरह एरिया में बटे रहने से अच्छा है कि हम दोनों साथ में आ जाए बढ़ा अच्छा रहे गाला है उसके बाद तुम मंत्र पढ़ते बैठना और मैं तुम्हारी बगल में बैठकर घंटी बजाओंगी क्या कर दो हुआ है कर दो तो निरत कर विर फिर फन्पर, रह संवा हुआ mont smart और उखं आरे का कि वामाला रहा हुआने तो जो साक्ट कि रहर सी अरे बाबरे बॉस का फोन हलो क्या कर रहे हो मैं नहीं आऊंगा सोचकर आराम कर रहे हो सर सर नहीं सर फोन उठाने में ज़रा देर होगी पता नहीं किसका फोन होगा इसलिए ऐसा क्या हुआ अगर मेरी आवाज से इतना डरते हो तो गडबड करते क्यों हो ठीक से रहो ना तुम अभी तो कॉफिस क्यों नहीं है जी मैं अभी आ रहा हूं सर वहां पहुंच के फोन करता हूं सर उसकी ज़रूरत नहीं है ठीक है सर कहां चली गई होगी कहीं दिखाई नहीं दे रही मुझे लगता हमारा प्यार दिखकर वो समझ गई होगी कि उसका कुछ नहीं होगा इसलिए भाग गई होगी घर के अंदर तु, घर के बाहर में अलो, डर कर भागने वाला कियारेक्टर मेरा नहीं है बाथरूम और बेड्रूम मेरा एरिया है रोमांस चलता है बाथरूम में और माबाप बनते हैं बेड्रूम में हाहा, तु आदमी है के मामु है मेरी बात छोड़ो, जब बटवारा किया था, तो ये एरिया छोड़ दिया था, पता नहीं अंदर क्या चल रहा होगा सुझ में नियात हम इसको क्या करें पूजा हो जाने दो, प्रसाद तुमें मिल जाएगा पाप रे, क्या थ्रिल था सुपर्ब एक्सपीरियेंस आज के सुप का फल पूरे नौ महीने बाद मिलेगा मंगल सुत्र बांदे की इरादे से आया था लगता है बच्चे का नामकरन करना पड़ेगा सिंगेज किंग, ये कहवत आज गलत साबित हुई सिंगेज के सारी संस्थाएं लौस होने की वज़े से और तो और बैंक से लिया हुआ करजा वक्त पर ना चुकाने की वज़े से मुश्किल में आ गई हैं क्योंकि उन्होंने फ्रॉड करके गलत तरीके से पैसा कमाने का सोचा था मुझसे आगे कोई नहीं यही उनकी गलत सोच उनके नुकसान के वज़व बनी इसलिए सिंग के सारी संस्थाएं अब बंध होने के कगार पर खड़ी हैं और बैंक्स अपने पैसे वसूल करने के लिए उनके प्रॉपर्टीज पे कबजा कर रही हैं इसलिए सिंग अन कमप करो मुद्दे पर आओ ठीक है मेडम मुझसे घलती हुई है जिसके लिए मैं माफी चाहता हूँ मेरे पास जो पूंजी बची है उसे मैं आपके पावर प्रोजेक्ट में लगाना चाहता हूँ अब मुझे सिर्फ नाम चाहिए प्रॉफिट में 2% मिल गया तो भी काफी है इस विश्य में विराट से खुद बात कर लो जी वो विराट मुझसे नफरत करता है मेडम उसका जिम्मेदार कौन है जब कोई इनसान कुछ अच्छा काम करने की कोशिश करता है और कोई उसे खराब करना चाहे तो उसे नफरत ही मिलती है मानता हूं मेडम लेकिन आप उसस विराट नहीं सकते तो शारण में जाकर बचने का कोई उपाय तो ढूढ़ना पड़ता है न मेडम जब देखो मेडम मेडम ठीक है मैं बात करूंगी पर सी एम की तरह नहीं एक आम इंसान की तरह और अगर विराट नहीं माना तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा थैंकि मेडम क्या बाते तीनों देविया आज एक ही जगह पर नारत की ही कमी थी मैं भी जुड़ जाओं क्या आपके खेल में अब सर तुम तीनों में कोई कमी नहीं है तुम लोगों का प्यार देखकर मुझे बहुत खुशी हुई इसलिए मैं तुम तीनों के लिए गिफ्ट लाया हूँ इसके अंदर जो गिफ्ट है वो हमारे और तुमारे बीच के रिलेशन्शिप को इंडिकेट करता है इसलिए मैं नहीं दूँगा तुम लोगी सिलेक्ट करो और बनने वाले रिष्टे को तुम लोगों को रिस्पेक्ट करना होगा ओके मुझे गिफ्ट नहीं चाहिए ऐसा कोई चॉइस ही नहीं है अगर तुमने गिफ्ट नहीं लिया तो यू आर आउट अफ दो कॉंटेस्ट और एक बात मेरे प्यार का इज़ार करने तक तुम लोग इस गिफ्ट को नहीं खोलोगे अगर तुमने इसे खोल दिया तो तुम सिर्फ अपने आपको नहीं मुझे भी धोका दोगे इसका मतलब तब तक हम टेंशन में रहें अफकोस इंतजार करना टेंशन है लेकिन उसक अगर इसमें राखिन निकली तो क्या करोगी बताओ तुम्हें बांदूंगी बोलो मम्मी विराट तुमने खाना खाया खा लिया मम्मी खाना स्पूर्ती ने बनाया था ना तुम्हें अच्छा लगा बिटा तुमने ट्रेनिंग दी थिना मा ठीक है है वहां तीनों आई है न क्या कह रही थी क्या कहेंगी बेकार में टेंशन इसलिए मैं आज उन्हें टेंशन दे कर हाराम से हूं ओ ऐसा क्या कर दिया तुने घर आउंगा तब पताऊंगा ठीक है बेटा मैंने तुझे इसलिए फोन किया कि सीम तुछ से मिलना चाहती है वो है अगा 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 यह सब कह रहे हैं कि यह सब कह रहे हैं कि यह आपके लोग है अगर यह बात सच है तो सर अगर यह सच नहीं है तो उनके आने तक जड़ा सर यह सब मेरे अपने ही लोग बाट इतने इंपोर्टन नहीं है इस यह सब कौन है सब सबस्क्राइब यह घर के काम वाल यह बेडरूम बाथरूम क्लीन करने वाले हैं लिकिन दिखने में तो पढ़ी लिखी लगती हैं और प्ड़ार्म्री जाब और गवर्मंट टूल के हिसाब से इसाब अपनी मर्जि से काम कर रहे हैं तो आप यह गुट और भी कोई तुम जैसे हो तो बताना हमार गवर्मेंट बंगले में हाउसकीपर की जरूरत है बुडिया सठी आ गई है प्रोजेक्ट का काम कैसा चल रहा है चलिए सब बाहर चलिए बाहर चलिए विराट मिस्टर सिंग आये थे वो तुम्हीं जॉइन करना चाहते हैं नहीं मेडम चाहिए तो पूरा प्रोजेक्ट उने देदीजे अईसा फैसला मत करो वो मेरे पास आये थे और माफी मांग रहे लेकिन उन पर भरोसा नहीं कर सकते मेडम जन से लेकर मृत्यू तक के बीच में नजाने हम क्या क्या करते हैं अच्छे बुरे पता नहीं कैसे कैसे रास्ते अपनाते हैं और आगे ही बढ़ते जाते हैं उस दिन ये पाप प्रोजेक्ट अपने हाथ में लेने के लिए मेरे पास आया और मुझसे जगड़ा करने लगे तब उनकी सच्चाई सामने आई लेकिन उनका दिया हुआ पैसा समाज के कई लोगों के काम आया उन्होंने कहा कि मैं बदल चुका हूं तो अब ऐसे में उन्हें एक मौका तो मिलना ही चाहिए ठीक है मैडम जैसे आपकी मर निदेगे में आपकी में खास यहां प्रोजेक्ट का काम कैसे चल रहा है वही देखने के लिए आई तो वहां चल कर देखने के लिए अधार है मिस्टर विराट मैं से बात करके मीटिंग फिक्स करती हूं ओके मैं रुक जाओ मैं कुक हूँ मैं तुम्हारे घर के नौकरानी हूँ तुम लोगों को छोड़ो और मैं यह सब तुम अपनी मर्जी से कर रही हो ना मजाग बहुत हो गया बी सीरियस अब यह बताओ उम तीनों में से तुम्हें कौन पसंद है पसंद नहीं प्यार हां वही जिस दिन उसने मुझे प्रपोस किया उसी दिन में कह देता लेकिन उस दिन में थोड़ा टेंशन में था कह देता तो पता नहीं अब तक क्या उथल पुथल हो जाती बट टुडे आई होप यू अंडेस्टैंड क्योंकि मेरा फैसला अल्रेडी तुम लोगों के पास पहुंच चुका है जाओ जाकर मेरा दिया हुआ गिफ्ट लेकर आओ हम ओपन करो यह क्या है मदर सिंबल और मेरा फ्रेंड्शिप बैंड पर मुझे तो यह लाल कलर दिया है कम से कम चंदन ही दे दे तो माथे पर लगा कर कीर्टन भजन तो करती रहती कस्तूरी की कीमत बंदरिया क्या जाने मैं भी नहीं समझी स्पूर्थी लाइफ में इजजब आदर और प्यार ऐसे कई चेहरे होते और तुम्हारी मैं करता हूं इजब मेरी मा को और तुम्हारा जनम दिन एक ही दिन है तुमने कुकिंग की सब कुछ संभाला इसलिए मैं तुम्हें मा की तरह इज़त देता हूं लेकिन मैंने जोब कुछ किया वो प्यार के लिए मा तो हमेशा प्यार ही लुटाती लेकिन बच्चे करते हैं इज़त क्या मैंने कभी तुम्हें आई लव यू कहा था अफकोस वो तुम्हारे नेचर को देखकर कहा था एंड वन मोर थिंग तुमने बच्ची को गोद लिया था उस वक्त तुमने क्या कहा था क्या कहा था कान में नाम बोलो, मैं? इस बच्ची को तुमने गोद लिया है, तो इसकी मा तुम हुई, तू अब कहो? एश्वरिया, एश्वरिया, एश्वरिया सर चलकर आशिरवात दे दिजिए, मैं? जी हां सर, सभी बड़े लोगों ने आशिरवात दे दिया ना? इस बच्ची के लिए आप एक बड़े भाई बनकर आशिर्वात दे सकते हैं ना तब उस बच्ची के तुम मा बनी और मैं भाई बना तो हम दोने के बीच क्या संबंध हुआ मा बेटी का बेटा एक बेटा मा के इज़्जत करता है उसकी पूजा करता है और कुछ नहीं क्यों मुझसे कोई भूल हो गई गया मेरा प्यार तुमने प्यार किया होगा बट नॉट फॉम माई सेट ए एक भाइव मैं तुम्हें पसंद करता हूं लेकिन पसंद आने वाले से प्यार नहीं होता है तूम जब फर्स तैम उससे मिली थी क्या यो कहा था I want to be a part of the successful company sir so you're part of my company you're part of my success but not for my life take care I am a I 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